हेलो दोस्तों, नमस्कार। Exist Academy में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं हार्दिक अभिनंदन है। जैसा कि आप लोगों ने शब्द को पढ़ लिया है, आज एक आपका महत्वपूर्ण टॉपिक है वचन। देखिए, वचन को पढ़ने से पहले ये समझते हैं कि ये कोई बहुत छोटा सा टॉपिक नहीं है। ये जो आपका वचन नाम का एक जो चैप्टर है, जो ये आपका टॉपिक है, यह टॉपिक से यूपीपी के एग्जामों में हर शिफ्ट में एक से दो क्वेश्चन पूछे गए थे। सत्रह की फर्स्ट शिफ्ट में एक क्वेश्चन पूछा गया था, अट्ठारह की सेकंड शिफ्ट में दो क्वेश्चन पूछे गए थे वचन से संबंधित। तो आइए समझते हैं। आप वचन की क्लास यदि आप लोग यहाँ से पूरा तैयार करते हैं तो वचन से कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ये मेरी गारंटी है। तो आइए सबसे पहले समझते हैं वचन क्या होता है। पहले एक व्यू के रूप में समझते हैं वचन क्या है। तो वचन का अर्थ होता है संख्या। वचन का अर्थ होता है संख्या। इसका मतलब क्या है कि संज्ञा के संख्या का बोध कराता है। जैसे आइए, वचन, वचन इसका अर्थ होता है संख्या। संख्या मतलब वचन का अर्थ है संख्या। अब वह जो संख्या होती है वह किसकी संख्या? जैसे मान लीजिए कोई एक व्यक्ति है, जैसे मान लीजिए राम है, मान लीजिए लड़का है, लड़का है, मान लीजिए पर्वत है, पर्वत है। इसी तरीके से, इसी तरीके से मान लीजिए क्या है, लड़कियां हैं, लड़कियां हैं या नहीं। एक बात आप लोग नोटिस कर पा रहे होंगे, ये राम आपकी क्या है, संज्ञा है, संज्ञा है या नहीं? लड़का भी संज्ञा है, अब मैटर नहीं करेगा जातिवाचक है या व्यक्तिवाचक है, है तो संज्ञा ना। पर्वत क्या है, संज्ञा है। लड़कियां की बात करेंगे या लड़की की बात करेंगे, ये भी तो क्या है, संज्ञा है। कहने का मतलब ये सभी चीजें क्या है, ये सभी चीजें आपकी क्या है, संज्ञा है। इसका मतलब यह है कि यह जो वचन है संख्या का बोध करा रहा है, अर्थात किसकी संख्या का, इसका मतलब है संज्ञा की संख्या। इसका मतलब वचन क्या है, संज्ञा की संख्या का बोध कराता है। वचन संज्ञा की संख्या का बोध कराता है। अब आइए यहाँ पे समझते हैं, ये आपकी क्या है, संख्या है, आप इसे कह सकते हैं ये वचन है, आपका वचन है या संख्या है। अब यह संख्या एक भी हो सकती है, यह संख्या में दोस्त एक से अधिक भी हो सकती है, अनेक भी हो सकता है, हो सकता है या नहीं। तो संख्या एक होगी इसलिए हमने इसको एक नाम दे दिया, क्या, एक वचन नाम दे दिया। अब जब संख्या एक से अधिक है इसलिए हमने इसका क्या नाम दे दिया, बहुवचन नाम दे दिया। इसका मतलब है कि यह वचन दो प्रकार का होता है, एक होता है आपका एक वचन, एक होते हैं आपके कौन, बहुवचन। क्या बातें समझ में आई। वचन संख्या का बोध कराते हैं, मतलब कि संज्ञा की संख्या का बोध कराते हैं, उसे ही वचन कहते हैं। अब वचन दो तरीके से होता है या दो प्रकार का होता है, मतलब जब संख्या संज्ञा के एक होने का बोध कराएगा तो एक वचन होगा। जब संज्ञा के एक से अधिक अर्थात अनेक का बोध कराएगा उसे हम कहेंगे बहुवचन। क्या बातें समझ में आई कि नहीं? बातें समझ में आ गई होंगी। अब एग्जाम्पल समझते हैं। एग्जाम्पल नहीं, आइए समझते हैं सबसे पहले एक वचन क्या होते हैं। एक वचन जिससे, जिससे संज्ञा के एक होने का बोध होता है, एक होने का बोध होता है, उसे हम एक वचन कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल हो गया, एक वचन में एग्जाम्पल हो जाएगा, जैसे लड़का हो गया, जैसे नदी हो गई, नदी हुई, रास्ता हुआ, इसी तरीके से पैसा हुआ, इसी तरीके से क्या हो गया, गधा हो गया। ये सभी आपके क्या हैं, एक वचन है। बातें समझ में आई। अब यदि लड़का का लड़के कर दें, नदी का नदियां कर दें, रास्ता का रास्ते कर दें, पैसा का पैसे, गधा का गधे कर दें, ये सारी चीजें आपकी बहुवचन में परिवर्तित हो जाती है। तो किसी भी संख्या के, किसी भी संज्ञा के एक होने का बोध होगा तो क्या कहलाएगा, एक वचन कहलाएगा। क्या यहां तक किसी को कोई दिक्कत है? यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आइए अब और समझते हैं। अब और क्या समझते हैं, कुछ ऐसे बहु वचन होते हैं जो हमेशा एक वचन के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। नोट करके लिख लीजिएगा, भीड़, जनता, पुलिस, इसका प्रयोग, प्रयोग एक वचन में, एक वचन में किया जाता है। भीड़, जनता, पुलिस का प्रयोग एक वचन में किया जाता है। बातें समझ में आई होंगी। भीड़ कहीं पे आपको दिखाई दे, भीड़ की बात करें, जनता की बात करें, पुलिस की बात करें, यह हमेशा एक वचन में प्रयोग किया जाता है। आइए समझते हैं, कुछ ऐसे भी शब्द होते हैं जो हमेशा एक वचन में प्रयोग होते हैं। नित्य एक बहुवचन वाले शब्द, सॉरी, नित्य एक वचन वाले शब्द, नित्य एक वचन वाले शब्द, नित्य एक वचन वाले शब्द कौन कौन से हैं समझिएगा। क्रोध, क्षमा, छाया, प्रेम, जल, जनता, हवा, वर्षा, दूध, पानी, आग, ये शब्द आपके हमेशा एक बहु, एक वचन में प्रयोग किए जाते हैं। क्या बताएंगे? क्रोध, क्षमा, छाया, प्रेम, जल, जनता, हवा, वर्षा, दूध, पानी, आग, ये सभी क्या हो जाएंगे? ये सभी नित्य एक वचन में इसका प्रयोग किया जाता है। कभी भी कोई क्वेश्चन दे दे, कोई क्वेश्चन दे दे, क्या कोई भी क्वेश्चन दे दे, क्रोध क्या है, आप बताएंगे एक वचन। ये नित्य एक वचन में प्रयोग किए जाते हैं। क्रोध का क्रोधो नहीं कर सकते हैं, प्रेम का प्रेमो नहीं कर सकते हैं, जल का जलो नहीं कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा ये सारी चीजें। भीड़, जनता, पुलिस, इसका प्रयोग कभी बहुवचन में नहीं किया जाता है। आइए अब समझते हैं बहुवचन क्या होते हैं। बहुवचन क्या होते हैं? जिस संज्ञा से एक से अधिक होने का बोध होता है उसे कहते हैं बहुवचन। जैसे एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल में जैसे लड़के, और एग्जाम्पल में जैसे रास्ते, पैसे, पैसे, इसी तरीके से बहुत सारे एग्जाम्पल जो होंगे बहुवचन होंगे। इसका मतलब है कि वो एक का ना बोध करा करके एक से अधिक का बोध कराते हैं, उसे ही हम क्या कहते हैं, बहुवचन कहते हैं। आइए समझते हैं नोट करके, कुछ ऐसे सारे शब्द होते हैं जो हमेशा बहुवचन में प्रयोग किए जाते हैं। आइए समझ लेते हैं। एक बात ध्यान रखिएगा यहाँ से, जब किसी भी शब्द में, किसी भी शब्द में वर्ग, गण, जन, वृंद, वर्ग, गण, जन, वृंद, लोग, किसी भी शब्द के अंत में वर्ग, गण, जन, वृंद, लोग यदि लगा होता है, लगा होता है तो ऐसे शब्द बहुवचन होते हैं, ऐसे शब्द बहुवचन होते हैं। एग्जाम्पल, जैसे हमने कहा एक एग्जाम्पल आपका है अध्यापक, और अध्यापक के साथ हमने लगा दिया गण, क्या हो जाएगा? अध्यापक गण, अध्यापक गण। बातें समझ में आई? ये बातें समझ में आई कि नहीं? इसी तरीके से जैसे लिख दिया गुरु प्लस जन, क्या हो जाएगा? गुरुजन। इसका मतलब गुरुजन कह देने से एक गुरु का बोध नहीं हुआ, इसमें इसमें कई गुरु आ जाते हैं, मतलब एक से अधिक। नोट करके मेरी इस बात को आप लोग समझिएगा। अठारह अठारह जनवरी 2024, 18 जनवरी 2024 उत्तर प्रदेश पुलिस के सेकंड के सेकंड शिफ्ट का यह क्वेश्चन है। बातें समझ में आई कि नहीं? यह जो गुरुजन है, क्वेश्चन पूछा था 18 के सेकंड शिफ्ट में पुलिस में पूछा था क्वेश्चन कि गुरु का बहुवचन क्या होगा, तो गुरु का बहुवचन क्या होगा? गुरुजन होगा। यह 18 के सेकंड शिफ्ट में पूछा था। आइए और चलते हैं। इसी तरीके से जैसे जैसे हमने कहा कर्मचारी, कर्मचारी प्लस वर्ग, और दोनों मिलेगा तो हो जाएगा, किसी भी शब्द में बन जाएगा कर्मचारी वर्ग, कर्मचारी वर्ग। तो देखिए किसी भी शब्द के अंत में क्या लगा है? गण लगा है। शब्द के अंत में जन लगा है, किसी भी शब्द के अंत में वर्ग लगा है। इसी तरीके से एक है आपका पक्षी, एक है आपका पक्षी, और यहाँ पे लिख दिया गया वृंद, तो ये क्या हो जाएगा? पक्षी वृंद। क्या हो जाएगा दोस्त? पक्षी वृंद। इसी तरीके से एक लिखा है असभ्य, एक लिखा है असभ्य प्लस लिखा है क्या? लोग। इसका मतलब हो जाएगा असभ्य लोग। क्या हो जाएगा? असभ्य लोग हो जाएगा। इसका मतलब है ये आपका क्या हो जाएगा? लोग। मेरे दोस्त देख लीजिएगा आप, किसी भी शब्द के अंत में वर्ग, गण, जन, वृंद, लोग लगा है, और ये देखिए सब में लगा हुआ है, और ऐसे सारे शब्द क्या बताते हैं? बहुवचन बताते हैं। नोट करके लिख लीजिएगा, क्वेश्चन छपेगा। नोट करके लिख लीजिएगा, क्वेश्चन एक वचन और बहुवचन से क्वेश्चन छपेगा यहाँ से। ठीक, ये बातें सभी लोगों को समझ में आ गई कि नहीं? ये बातें यदि आपको समझ में आई हो तो दूसरे पॉइंट की ओर समझते हैं कि दूसरा पॉइंट और कैसे बहुवचन को समझाएंगे, समझेंगे। देखिए नित्य बहुवचन कुछ ऐसे भी होते हैं जो हमेशा क्या होते हैं? नित्य बहुवचन होते हैं, बहुवचन होते हैं। अभी आपको दिखा रहे हैं, अभी आपको यहां से दिखा रहे हैं, एक क्वेश्चन और पूछा गया था इसी से। देखिए यहां से लिखिएगा, आंसू, अक्षत, रोम, केस, होश, हस्ताक्षर, दाम, दर्शक, दर्शन, आंसू, अक्षत, रोम, केश, होश, हस्ताक्षर, दाम, दर्शक, दर्शन। आगे आइए, आगे इसी में हो जाएगा समाचार, प्रजा, बाल, प्राण, भाग। ध्यान रखेंगे ये जो इतने सारे शब्द दिखाई दे रहे हैं ये सारे शब्द आपके नित्य बहुवचन में आते हैं। कैसे? आंसू, अक्षत, रोम, केश, होश, हस्ताक्षर, दाम, दर्शक, दर्शन, समाचार, प्र-, समाचार, प्रजा, बाल, प्राण, भाग, ये सभी शब्द नित्य बहुवचन होते हैं। यहां से आप लोग दिमाग में बिठाए रहिएगा। देखिए क्वेश्चन क्या था, दर्शक, हस्ताक्षर, सोना, एक था आपका प्राण, प्राण। मेरे भाई क्वेश्चन को समझिए क्या था। एक क्वेश्चन था आपका उत्तर प्रदेश पुलिस सत्रह का फर्स्ट शिफ्ट। क्या था? सत्रह का फर्स्ट शिफ्ट। और इस फर्स्ट शिफ्ट में क्या क्वेश्चन था? यह चार ऑप्शन थे, चार ऑप्शन ए, बी, सी और डी। क्वेश्चन पूछा था कि इनमें से कौन सा एक वचन है। देखिए दर्शक को मिलाइए, दर्शक को मिलाइए, देखिए ये दर्शक लिखा हुआ है। हस्ताक्षर को मिलाइए, हस्ताक्षर लिखा है, हस्ताक्षर, ये दोनों बहुवचन हो गए। लिखा है प्राण, प्राण को मिलाइए, प्राण भी क्या है? बहुवचन। क्या बच गया भाई साहब? सोना। और ये सोना क्या हो जाएगा? एक वचन हो जाएगा। दोस्त आप लोग इतना ध्यान रखिएगा, ये सारे क्वेश्चन एक वचन और बहुवचन के आप अच्छे से तैयार रखिएगा। ये चीजें जो आप लोगों को लिखवा देना है ब्लैक बोर्ड पे, इतना तो आप जरूर मेंशन कर लीजिएगा, यहीं से ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन आपका सत्रह या अठारह की किसी शिफ्ट में पूछा था, दिमाग में नहीं है, वधु, वधु का बहुवचन होता है। ये भी क्वेश्चन आप लोगों का पूछा गया था, शायद मेरे हिसाब से यह था सत्रह का सेकंड शिफ्ट, यह था सत्रह का सेकंड शिफ्ट। और वधु का क्या हो जाएगा? वधुएं हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वधुएं हो जाएगा। तो कोई भी टॉपिक सरला कठिन नहीं है, छोटा बड़ा नहीं है, यहां से क्वेश्चन पूछे जाने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये इतनी सारी चीज आप लोग समझ लीजिएगा। क्या समझना है? किसी भी शब्द के अंत में वर्ग, गण, जन, मुन, वृंद, ये सारे शब्द लोग लग जाएगा तो बहुवचन हो जाएगा। और नित्य बहुवचन आंसू, अक्षत, रोष, हाँ आंसू, अक्षत, रोम, केश, होत, हस्ताक्षर, दाम, दर्शक, दर्शन, प्राण, बाल, प्रजा, ये सभी क्या हो जाएंगे? ये सभी बहुवचन के अंतर्गत आते हैं। यहां तक आप लोग नोट करिए, आगे चलते हैं। आइए समझते हैं कि एक और होता है बहुवचन की एक और क्या होती है? शर्त होती है। अभी तक बहुवचन पढ़ रहे थे, ये भी है बहुवचन का कॉन्सेप्ट। ठीक, बहुवचन में देखिए किसी भी व्यक्ति को आदर करने के लिए, आदर मतलब आदर करने या सम्मान के लिए, या सम्मान के लिए, के लिए हम उस एक वचन में जो शब्द का प्रयोग करते हैं उसे ही बहुवचन कहते हैं। मतलब कोई भी शब्द है आदरार्थ है, देखिए जैसे किसी भी व्यक्ति का आदर करने के लिए, जैसे हमने कहा माताजी घर चली गई, चली गई, इसका मतलब है माता जी का सम्मान, एक आदर करने के लिए, मतलब इस प्रकार के शब्द में भी क्या होगा, बहुवचन होगा। इसी तरीके से जैसे क्वेश्चन कह दिया पिताजी चले गए, पिताजी चले गए, इसका मतलब पिताजी का आदर या सम्मान करने के लिए जो चीजें प्रयोग की गई हैं यह बहुवचन है। जैसे दूसरा क्या हो जाएगा, पिताजी दिल्ली चले गए, या कह सकते हैं चाची जी घर आई हैं, आई हैं। बातें समझ में आ रही है कि नहीं? मतलब क्या है कि आद आदरार्थे मतलब आदर के साथ, सम्मान के साथ यदि कोई भी बातें होती हैं तो उसमें भी बहुवचन होता है। क्या बातें समझ में आई कि नहीं? यह एक वचन और बहुवचन का कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं? कितने क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं या किस किस एग्जामों में आते हैं, यह आप लोगों को पता चला कि नहीं? पेपर उठा के 17-18 के दोनों शिफ्ट का पेपर देखिएगा, किसी न किसी पेपर में हूबहू एक दो क्वेश्चन ब्लैक बोर्ड से ही दिखाई दे देंगे। बातें समझ में आई कि नहीं? यह बातें आप लोगों को अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Okay, thank you.